आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आपके उत्तम स्वास्थ्य के लिए आज एक और प्लांट की चर्चा करेंगे। स्लीपी मॉर्निंग भी कहते हैं। Waltheria_indica Malvaceae फैमिली का प्लांट है। तेलुगु में नाला बेंडा और तमिल में इसको हम तेलुगु में सेंगाली पोंडू के नाम से हम इसको जानते हैं। मित्रों, कई सारे औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाते हैं। अगर आपको नसों का दर्द हो रहा है, जिसको हम न्यूरल्जिया कहते हैं, तो पूरे ये जो पत्र आप देख रहे हैं और फ्लावर्स आप देख रहे हैं, इसका पेस्ट बनाकर ड्रेसिंग कर दीजिए। न्यूरोलॉजिकल पेन आसानी से ठीक हो जाता है। मित्रों, यूरिनरी ब्लैडर में प्रॉब्लम आ गई है और ऐसे जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं वो काफ़ी क्रिटिकल हो जाते हैं अगर समय पे उनको देखा ना जाए। यूरिनरी कंप्लेंट्स, पेशाब करते समय पेशाब से ब्लड आना, यूरिन में ब्लड आना और रिटेंशन का ना होना, पेशाब का कभी भी निकल जाना, इस तरह की प्रॉब्लम्स काफ़ी पेनफुल भी होती हैं और स्ट्रेसफुल भी हो जाती हैं। ऐसी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए आप समस्त प्लांट के काढ़े का उपयोग कीजिए, आसानी से ऐसी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं। मित्रों, कई बार हम ड्राई कफ होने के कारण और हमारे पित्त की प्रकृति के बढ़ जाने के कारण, पित्त दोष के बढ़ जाने के कारण हमारी कफ से ब्लड भी आता है, जिसको हीमोटाइसिस कहते हैं। हीमोटाइसिस की समस्या, कफ से आने वाले ब्लड की समस्या, इससे निराकरण के लिए आप इसका काढ़ा बनाकर उसमें शहद मिलाकर सेवन करें। दिन में दो से तीन बार अगर आप सेवन करते हैं तो कफ से आने वाला ब्लड आसानी से ठीक हो जाता है। ये जो ट्विग आप देख रहे हैं, इस ट्विग की आप दातुन करते हैं या इसकी छाल आप चबाते हैं तो गम ब्लीडिंग की समस्या ठीक हो जाती है। दांतों की सेंसिटिविटी हो गई है वो भी ठीक हो जाती है। दांतों में कीड़ा लग गया है वो भी ठीक हो जाता है। माउथ अल्सर्स हो गए हैं वो भी ठीक हो जाते हैं। कई प्रकार से इफ़ेक्टिव है और अच्छे इसके औषधीय उपयोग हैं, आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, इसके कोमल पत्र और फूल, इसको आप अगर अच्छे से किए हुए गर्म पानी के अंदर डालते हैं और इसका इन्फ्यूज़न तैयार कर लेते हैं, इसको छान लेते हैं, उस इन्फ्यूज़न को आप आँखों में डालते हैं तो आँखों की लालिमा ठीक हो जाती है, रेडनेस की समस्या ठीक हो जाती है। आँखों में इरिटेशन के कारण घाव अगर बन गया है वो भी ठीक हो जाता है, या फिर कैटरेक्ट की अगर समस्या है, इसके इन्फ्यूज़न के डालने मात्र से कैटरेक्ट की समस्या भी ठीक हो जाती है। कैटरेक्ट के बढ़ने का रेट भी कम हो जाता है और अगर इनिशियल अवस्था में कैटरेक्ट होता है तो वो दूर भी हो जाता है, ठीक भी हो जाता है। आपकी रेटिना के लिए भी ये उपयोगी होता है। मित्रों, हार्मोनल रेगुलेशन के माध्यम से आप इसका सेवन करते हैं तो फीमेल डिसऑर्डर्स को भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, इसका डिकॉक्शन फीमेल डिसऑर्डर्स को भी ठीक करने वाला होता है। इनके पत्रों की आप मॉर्निंग टी बनाकर अगर सेवन करते हैं तो ओबिसिटी को कम करने वाला होता है। फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटीज़ इसकी होती हैं। मोटापे को कम करते हुए शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है। लीवर को डिटॉक्सीफाई करने का कार्य करता है। फैटी लीवर की समस्या को ठीक करता है। ब्लड के अंदर लिपिड प्रोफाइल को चेक करने का कार्य करता है। बैड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने से रोकता है। इसके काढ़े का उपयोग हम पहले ही आपको बता चुके हैं। फीमेल हार्मोन्स को रेगुलेट करने के लिए, निमोनिया की समस्या को ठीक करने के लिए, अस्थमा की समस्या को ठीक करने के लिए, शरीर के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने के लिए कई प्रकार से आप इसके काढ़े का उपयोग कर सकते हैं। काफ़ी थेराप्यूटिक प्रॉपर्टीज़ इस प्लांट के अंदर होती हैं। Waltheria_indica malvaceae कुल का प्लांट है। मुख्यतः पित्त प्रकृति से जनित रोगों के उपचार के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। गमले में आप इसको कटिंग के माध्यम से, बीज के माध्यम से लगा सकते हैं। कई प्रकार के त्वचा संबंधित रोगों के लिए भी काफ़ी अच्छी इसकी एक्टिविटीज़ होती हैं। हार्मोनल डिसरेगुलेशन और उससे जुड़ी हुई स्किन की प्रॉब्लम्स, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स, इन सब में भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। इम्यूनिटी अगर कंप्रोमाइज़ हो गई है उसको भी बढ़ाने का ये कार्य करता है। एक्जिमा, सोरियासिस, स्किन के रेडनेस, कई इस प्रकार की समस्याएं आम देखने को मिलती हैं। उनको ठीक करने के लिए भी आप पत्र के पेस्ट का उपयोग कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से कम्युनिकेट कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, बढ़ते हुए लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स के लिए समय-समय पर एनाल्जेसिक्स और एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना, उपयोग करना हमारे नेचुरल इम्यूनिटी को सप्रेस करने का कारण बन जाता है। तो आवश्यकता अनुसार कम से कम आप इन दवाओं का उपयोग करें। अधिकतर आप herbal remedies का ही उपयोग करें ताकि आपकी नेचुरल इम्यूनिटी बनी रहे। अच्छे स्वास्थ्य की कामनाओं के साथ कल फिर सुबह साढ़े छः बजे एक नई प्लांट की चर्चा के लिए मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जानकारी अच्छी लगे तो शेयर अवश्य करें। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।